हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू ट्रेट टेक्नो चैनल गाइस आज से सेवन डेज पहले आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाया गया था जहां पर हम लोगों ने लक्स इंडस्ट्री लिमिटेट के बारे में डिसकस किया था इसके चार्ट पैटर्न को समझाता कि किस प्रकार इसने एक ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया है देन क्या हमारे टारगेट हो सकते हैं क्या हम लोगों का स्टॉप लॉस मेंटेन करना होगा जिससे कि हम लोग रिस्क कबर करें और इसमें कितनी अपॉर्चिनेटी है साथी साथ म यहाँ पर इसके fundamental के बारे में भी हम discuss करेंगे लेकिन सबसे पहले guys आज की यदि moment की बात करें तो आज Lux Industry Limited 7% अप moment दिया है अब इसके logic को थोड़ा सा समझ येगा guys देखो मैंने पहले भी आप लोगों को clear किया जब कोई भी share यहाँ पर देखो fundamentally strong है then fundamentally strong के अलावा यहाँ पर आप लोग guys देखो के बहुत बड़ी है trend line को follow करता हुआ यह नीचे की तरफ आ रहा था then मैंने आप लोगों को entry point क्या बताया था यहाँ पर आप लोग देखो यह trend line का बहुत ही प्यारा सा breakout हम लोगों को मिला then यहाँ पर trend line को उसने retest किया है and again यहाँ पर काफी दिन consolidate करन है तो हम लोग वहाँ पे बैट जाएंगे और हम लोग expect करेंगे कि 20% 30% का moment ले ले नहीं हम लोगों को share का completely analyze देखना पड़ेगा पिछली वीडियो में एक comment आया था सर यहाँ पे management issue होने की वज़ा से यह share का price गिर रहा है जबकि इसके competitor की बात करें हम लोग page industry जो की upper class का जो एंडर गार्मेंट बनाता है जोकी ब्रांड है वो अच्छा perform कर रहा है बट यह जो डाउन perform कर रहा है सर management issue है तो यहाँ पे guys आप लोगों को clear होना चाहिए देखो यहाँ पे मैं total time frame में आपको ले चलता हूँ थोड़ा सा monthly time frame थोड़ा सा बड़े बड़े period की हम बात क क्या है आप लोगों के mind में जो management issue चल रहा है वो क्या reason है यहाँ पे insider trading हुआ था then अभी वो जो news है वो पूरी तरह से जो जिसने insider trading किया था जो भी है वो अभी proper management से अलग उनको कर दिया गया है finally अभी वो news का पूरी तरह से असर इसमें खतम हो गया है ऐसा नहीं है कि company सही नहीं कर रही है guys यहाँ पे देखो price में गिरावट आई एक particular news की बजा से हम लोगों को समझना पड़ेगा वो news का कितना दिन असर है क्या अभी वो चीज़े company की growth के ऊपर कोई effect डालेंगी जी नहीं बिल्कुल नहीं company की net to net sales जो है growth हो रही है उसका peer ratio बगेरा सब कुछ यह यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं तो यहाँ पे आप दोखोगे तो अभी मुझे तो यहाँ पे एक बहुत अच्छी opportunity नजर आ रही है बाके आप लोग अपनी research कर सकते हो अब यहाँ पे थोड़ा सा हम target की बात कर लेते हैं guys क्या target हम लोग expect कर सकते हैं देखो यहाँ प definitely यह चोटे चोटे target आप देख सकते हो कि 20% 10% यहाँ पे आप लोगों को easily मिल जाएंगे but मैं आप लोगों को recommend करूँगा कि इस share में आप long period of time के लिए रोख सकते हो अब यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग fundamentally इसको देख लेते हैं कि क्या कुछ यह कर रही है company guys यदि हम लोग brands की बात करें तो यह man, woman एवं kids तीनों के लिए under garment का man इनका business है जिसमें इनके काफी सारे brand है luxe classic है, luxe koji जो भी recently आप देख सकते हो, luxe charisma है, luxe venue है, luxe touch है तो काफी सारे brand इनके हैं जो कि एक अच्छे label पर काम कर रहे हैं तो यह बोल सकते हैं कि यहाँ पर हम लोगों को brand value भ focus करिएगा, यदि आप लोग historically P ratio देखते हो, तो यहाँ पर P ratio का chart आप देखोगे इसका जो P था, वह 2018 में लगबग 70 के आसपास था, then अभी यदि historically आप देखोगे lowest P ratio पर यह लोग ट्रेड कर रहा है, जैसी कि आप देखोगे लगबग 16 का P ratio चल रहा है, जो कि हम लोगों expenditure यहाँ पर कम हो रहे है, then operating profit भी अच्छा है, कोई issue की बात नहीं है, यहाँ पर सारी चीज़ा financial बहुत बेटर है, then guys बहुत ही interesting चीज़, यदि आप लोग यहाँ पर देखते हो share holding pattern को, तो यहाँ पर आप लोगों को नजर आ रहा है कि promoter holdings लगबग 74.33 प्रतिसत है, और उसके अलावा यहाँ पर सबसे important क्या होता है, आप लोग share holding patterns देखते हो, कि बहुत कितना promoters ने hold किया है, बट यहाँ पर आप लोगों को जरूर नजर देना है, क्या holders, promoters जो है, उनने कोई share place किये हुए है, तो बिलकुल यहाँ पर हम लोगों को clear नजर आ रहा है, कि कोई भी share यहाँ पर place नहीं है, यहाँ पर आप लोग देखोगे year on year या quarterly यहाँ पर September 2022 की बात करें, तो 74.39 था, देन उसके अलावा यहाँ पर December 2021 में promoters ने अपनी holding को कम किया, 73.95, देन अगेन यह holding को बड़ा रही है, अगेन यदि जून 2022 को आप देखोगे 74.33 प्रतिसत जो है promoters holding है, तो यह good sign हम लोग बोल सकते हैं, यह अच्छा sign है कि promoters अपनी holding को बड़ा रहे हैं, यदि guys हम लोग strength की बात करें, the company has saw a good profit growth जो की 51.98 प्रतिसत for a past 3 year को यदि हम देखें, तो यह अच्छा sign है, revenue growth की बात करें, तो यहाँ पर past 3 year में 21.62 प्रतिसत बड़ा हुआ है, और साती सात में, यहाँ पर debt की बात करें, तो इस company के उपर कोई भी करजा नहीं है, guys, यहाँ पर आप लोग देखोगे 118 करोर, इस से जादा तो company के पास में cash पड़ा हुआ है, तो हम लोग एक तरीके से बोल सकते हैं, यह करजा free company है, जो की again एक good sign हम लोगों को दिखाई दे रहा है, ROE की बात करें, return on equity की, तो यहाँ पर 30% है, and ROCE की बात करें, यहाँ पर 32.9% है, over the past 3 years, तो यह अमारे लिए एक बहुत अच्छा good sign हो सकता है, तो guys, काफी सारे plus point है, साथी साथ हम लोगों को chart के उपर देखते हैं, एक बहुत बढ़िया breakout जो है, मिला हुआ है then आप लोग एक छोटे से risk के साथ में, आप देखो जब भी आप लोग guys trade ले रहे हो, तो यहाँ पर ना केबल हम लोगों को target की और focus करना है, यह सबसे important point होता है guys, इन चीजों को बिल्कुल ignore मत करियेगा, आप चाहे long time के लिए कोई भी trade ले रहे हो, या short time के लिए important होता है कि वहाँ पे आप लोगों का proper stop loss and target होना चाहिए, अब देखो guys थोड़ा सा यहाँ पे chart के और नजर डालोगे, तो आप लोगों के लिए सबसे important चीज क्या है, सबसे important है कि आपका risk कितना है यदि आप लोग कोई trade ले रहे हो, profit की बात तो हर कोई करता है, बट हम लोगों को ध्यान देना है, अपनी risk की तरफ की हमारा risk कितना है, guys यदि आप लोग इस point पर trade लेते हो, तो यहाँ पे आप लोग थोड़ा सा focus करिएगा, आपका जो risk रहेगा, वो आप लोग easily यहाँ पे देख सकते हो, आप इसके नीचे अपना लगभख 20 प्रतिसत का या 15 प्रतिसत क आप risk ले सकते हो, long term के लिए, then उसके against में क्या हम लोगों को reward मिल सकता है, यदि आप वो देखोगे, तो again आप यहाँ दक की target इसमें achieve कर सकते हो, जो की above 50 प्रतिसत, यानि की 60 प्रतिसत तक profit आप लोग target कर सकते हो, but यहाँ पे focus रखिएगा कि मैं यहाँ पे short term vision की बात नह achieve कर सकते हो, बाकि यहाँ पे आप लोग देखोगे यह target है आपके पास में, then उसके अलाबा यहाँ पे यह target आप लोग लेख सकते हो, 30 प्रतिसत का, then उसके बात में सीधा हमारे पास में यह target जो है मिल जाता है, यदि मैं अपना personal view रखूँ तो मुझे यह share बहुत attractive लग र दालना चाहूंगा, बाकि आप लोग अपनी research के according जो है अपना decision ले सकते हैं, so thank you so much video देखने के लिए, thanks for watching and bye bye